नमस्कार, टीम मॉम किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं आलू टिकी बर्गर, जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को अधिकतर पसंद है और घर पर असानी से बना सकते हैं। खाने में बहुत ही स्वाधिश, तो चलो बनाना शुरू करते हैं। आलू टिकी बर्गर बनाने के लिए हमने लिया है पांच उबले हुए आलू, दो प्याज स्लाइसिस किये हुए, दो टमाटर स्लाइसिस किये हुए, पत्ता गोबी कदू कस करी हुई, चार बन, हमने तिल वाले लिए हैं, आप चाहें तो प्लेन भी ले सकते हैं, जो मार्किट में इजरी मिल जाते हैं, si, बर्गर की टिकी बनाने के लिए एक बॉल लेंगे, उसमें आलू को कदू कस करेंगे, आप चाहें तो आलू को हाज से मैश कर सकते हैं, alu का का इस्तम मैश किये हुए आलू में छे चमच कॉल फोल डारेंगे ताकि टिक्की की बाइंडिंग अच्छे से खेज़ाई फिर इसमें डालेंगे दो चमच नमक, एक चमच लाल मुच पाउडर, एक चमच घनिया पाउडर, आदा चमच गरम मसाला, एक चमच अंचू पाउडर, एक चमच घनिया हुआ जीरा, एक चमच चाहत मसाला और एक चमच हरा कटा हुआ धनिया डाल कर इसे अच्छे स्रीके से मिलाएंगे, सभी मसालों और कॉर्ण फ्लोर को आलू में मिला कर मत लेंगे टिक्की की बाइंडिंग चेक करने के लिए हाथ में आलू लेकर टिक्की का अकार देने की कोशिश करें अगर आलू चिपकते हैं तो वो अच्छे से बाइंड नहीं हूँ हैं इसलिए मैंने दो चमच कॉर्ण फ्लोर और एड़ किया है आधा चमच देल हाथ पर लेकर आलू पर लगाएंगे और अच्छे से मत लेंगे ताकि टिक्की बनाते समय चिपके नहीं आलू का मिश्रण बन कर तैयार है दोनों हथेलियों में जरा साते लेंगे और एक पेड़े जितना आलू लेकर हथेली पर रख कर दूसरे हाथ से दबाते हुए टिक्की का अफ्टार देंगे ऐसे ही सारी टिक्की बना लेंगे आलू टिक्की को प्राइ करने के लिए एक प्लैन लेंगे और दो चम्मस तेल डालेंगे आप चाहें तो इसे डी प्राइ भी कर सकते हैं लेकिश्र हमने शेलो प्राइ किया है तेल करन बोटे ही टिक्की को एक एक करके तवे पर रखेंगे और दीमी आज पर उन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक सेखेंगे जब साइडों से गोल्डन ब्राउन होने लग जाए तब उसे पलट लेंगे दोनों साइड से फ्राई हो जाने पर सभी टिक्यों को प्लेट में निकाल लेंगे देखिए टिक्की बन कर तैयार है सारी साइडों से अच्छी तरह से कुरकरी बनी है और कलर भी बहुत अच्छा आया है फिर पैन पर आधा चमस तेल डालकर गरम करेंगे और बन को रख कर सेखेंगे बन पर भी तेल डालेंगे और प्रेस करते हुए क्रिस्पी होने तक सेखेंगे क्रिस्पी होने पर प्लेट पर में निकाल लेंगे आलो टिक्की भी बन कर तयार हो गई है और बन भी इसे के लिए है चलिए बर्गर बनाना शुरू करते हैं एक बोड पर सभी बन को रख लेंगे बॉटम बन पर ग्रीन चट्नी लगाएंगे उस पर टिक्की रखेंगे बन की दूतरी साइट पर इमली फिलाल चट्नी लगाएंगे फिर टिक्की वाले बन पर एक एक टमाटर स्लाइसिज लगाएंगे और एक एक प्यास की स्लाइसिज लगाएंगे फिर दोनों साइब्स पर हटी हुई पक्ता गोधी लगाएंगे और हरा धनिया भी लगाएंगे आखिर में मियोनिस लगाएंगे और फिर एक एक बंद को टिकी वाले बंद पर रखेंगे और उस पर टूट्पिक लगा कर टाई कर देंगे देखी हमारा आलू टिकी बर्गर बनकर तयार है दिखने में कितना यमी लग रहा है आलू टिकी बर्गर को पत्ता गोबी और भरे तटे धनिय से कार्णिश कर लिए आप भी इस यमी बर्गर की रेसिपी को ट्राई करिए और इसकी यमी नस का स्वाध लिए अगर आपको हमा यह रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना बूलें झालू